दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं ये है एक राउटर जो कि airtel xstream fiber के कनेक्शन के साथ आपको मिलता है, फ्री में मिलेगा। लेकिन यार इंस्टॉलेशन कॉस्ट कितना लगता है, मुझे कैसे फ्री में मिल गया था, हर एक जानकारी मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा पूरा स्टेप ऑफ installation, plans कौन से बेस्ट रहेंगे, मैं कौन सा यूज करता हूं, कितना अच्छा एक्सपीरियंस मुझे लगा, बुरा लगा, हर एक जानकारी आपको बताऊंगा। और लेट सपोज अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि इसको खरीदे या जियो के गीगा फाइबर को लगवाएं, तो मैंने भी इसको यूज किया है, इसको भी यूज किया लगभग तीन महीने, तो दोनों के बारे में मैं एक छोटा सा कंपैरिजन भी इसके वीडियो में आपको एंड में मिल जाएगा। तो मेक श्योर कीजिएगा कि ये वीडियो आप पूरा अंत तक देखिए, क्योंकि बहुत ज्यादा डिटेल एनालिसिस के साथ मैंने बनाया है। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक कीजिएगा, 3000 लाइक टारगेट है, प्लीज पार करा दीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि इस राउटर को और कनेक्शन लगवाने का कॉस्ट क्या आता है। तो देखो कनेक्शन का बेसिकली एक हज़ार रुपये चार्ज लगता है, अलग से जीएसटी आपको देना पड़ता है और ये राउटर आपको मिल जाता है। लेकिन कुछ ऑफर चल रहे हैं जिसके तहत अगर आप हंड्रेड एमबीपीएस का प्लान सेलेक्ट करते हैं जिसकी कीमत होती है सेवन नाइन नाइन और उसके ऊपर से जीएसटी तीन महीने के लिए अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो टोटल कॉस्ट हो जाता है ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन, जो कि आप देख सकते हैं। ये वाला प्लान अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो उसके लिए आपको कोई भी हजार रुपए नहीं देना पड़ेगा, यानी कि आपका इंस्टॉलेशन पूरी तरीके से फ्री हो जाता है। अब लेट सपोज अगर आपको 100 एमबीपीएस का प्लान नहीं चाहिए तो 40 एमबीपीएस वाला भी प्लान जो कि 499 के साथ आता है ना, वो 6 महीने के साथ एक ही बार अगर आप रिचार्ज करा लेते हैं जीएसटी ये सब ऐड करने के बाद तीन हजार चार रुपया होता है। वो अगर आप एक ही बार 6 महीने के लिए करवा लेते हैं 40 एमबीपीएस के साथ तो 1000 का जो आपको यहां पर चार्ज लगता है ना वो बिल्कुल नहीं लगेगा। वैसे एक चीज मैं यहां पर ऐड करना चाहूंगा कि ये वीडियो बिल्कुल स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैं अपने तरफ से अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूं यार, तो इसी बात पर लाइक जरूर कर देना। खैर अब बात कर लेते हैं इंस्टॉलेशन के दौरान क्या क्या चीज होते हैं। तो इंस्टॉलेशन के दौरान एक आपको केबल मिलता है जहां पर आपको 100 से लेकर के 150 मीटर तक मैक्स डिस्टेंस अगर रहेगा तो आपको कोई भी केबल का चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। बाय the way अब जब आप कनेक्शन कराने जाओगे तो एक चीज का ध्यान रखना, इंटरनल वायरिंग नहीं करते हैं जो जहां पर आपका ना तार वार नहीं दिखेगा। तो देखो जो पोल होता है वहां से घर तक आने के लिए जो वायर ये लोग देते हैं वो तो मैंने आपको बता ही दिया। तो दोनों वायर के एंड में ये लोग स्प्लैशिंग करते हैं जहां एक कनेक्शन होता है और एक राउटर पे जाकर के लग जाता है। तो वो जो प्रोसेस है उसको मैं दिखा देता हूं। तो वायर को ये लोग अच्छे से कट कर देते हैं, अंदर फाइबर ऑप्टिकल रहता है जो कि आप देख सकते हैं बहुत पतला रहता है एंड I guess ये ग्लास का बना रहता है, तो इसको कट किया जाता है मशीन की मदद से जो कि आप देख सकते हैं। और उसके बाद जो यहां पर एक्स्ट्रा से जो वायर कनेक्ट होता है आपके राउटर में, जो येलो कलर का वायर रहता है, उसको भी अच्छे से ये लोग क्लीन करके अलाइन करते हैं इस मशीन के अंदर। और उसके बाद ये दोनों फाइबर ऑप्टिकल आपस में जुड़ते हैं स्प्लैशिंग के माध्यम से, जो कि आप देख सकते हैं। तो ये चीज बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जब आप लगवाओगे देखोगे तो आपको ये चीज अच्छा लगेगा। और उसके बाद यहां पर एक जो इन दोनों को सपोर्ट करने के लिए ये जो प्रोसेस है वो आप देख सकते हैं, मतलब एक तरीके से स्टिचिंग टाइप का आप बोल सकते हैं।
I don't know technically इसको क्या बोलते हैं, बट हाँ मैं इसी तरीके से बता रहा हूँ। तो ये जो काम है ये एक एंड में भी होगा और दूसरे एंड में भी होगा। तो दूसरा एंड आपका पोल में लग जाएगा और पहला एंड आपका राउटर में लगता है। तो अभी फिलहाल अगर मैं इसको अनबॉक्स करके आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कि राउटर अंदर की तरफ आपको मिलता है। अब डिपेंड करेगा कि आप कब लगवा रहे हो, आज लगवा रहे हो, कल लगवा रहे हो या कब लगवा रहे हो और कहां पर आपका लोकेशन है, उसके हिसाब से ये चीज आपको अलग अलग मिल सकता है। तो उसमें टेंशन लेने की बात नहीं है। बाकी यहां पर आप देख सकते हैं power, P O N, L O S, internet, LAN one, ये सब सब चीज़ कनेक्शंस के आपके जो भी सिंबल्स होते हैं ना वो सब देखने को मिल जाते हैं। और हाँ, फ़ोन के कनेक्शन भी आप यहाँ पर से ऐड ऑन करा सकते हैं। यहाँ पर आपको यूएसबी भी लगाने का ऑप्शन मिल जाता है जो कि आप देख सकते हैं। एंड अगर मैं यहाँ पर आपको पीछे की तरफ से दिखाऊं तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि फ़ोन के कनेक्शन को भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। लैन के सारे सपोर्ट आपको मिल जाते हैं और साथ ही साथ रीसेट, पावर और पावर ऑन ऑफ का भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी ये जो दो एंटीनाज हैं इसको आप किसी तरफ भी चाहो तो रोटेट कर सकते हैं इस तरीके से, जो कि आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर से आपको पेपर वर्क्स मिल जाते हैं, एक पावर कॉर्ड भी दिया गया है और साथ ही साथ यहाँ पर इथरनेट केबल भी आपको देखने को मिल जाता है। तो यही सारे बॉक्स कंटेंट आपको मिल जाते हैं इन शॉर्ट। और यहाँ पर दोस्तों जब आपका पूरा कनेक्शन सही से ये लोग लगा देते हैं, स्प्लैशिंग ये सब हो जाता है, उसके बाद वो लोग पावर मीटर से चेक कर लेते हैं कि कनेक्शन सही से आ रहा है या फिर नहीं, और साथ ही साथ यहाँ पर ये लोग कनेक्ट कर देते हैं इस राउटर के अंदर। एक बार सब कुछ जब हो जाता है, अब इसके लिए कितने टाइम लगते हैं तो लगभग आपका दो ढाई घंटा लग जाता है। लेकिन इससे पहले आपका एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर लिया जाएगा, साथ ही साथ आपका आधार कार्ड और हाँ आपसे पैसे भी लिए जाएंगे। अब आपके पास ऑप्शन रहेगा कि कौन सा आपको प्लान सेलेक्ट करना है, तो वो सारी चीज़ हो जाएगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर जब ये लोग सब चीज़ कॉन्फ़िगर कर देते हैं तो आपके मोबाइल नंबर में सारा डिटेल्स विथ जो आपका वाईफाई का पासवर्ड होता है वो सब चीज आपको मिल जाता है। तो एक बार सब कुछ जब हो जाता है तो आप इंटरनेट का स्पीड चेक कर लेना। और हाँ, मैंने 100 एमबीपीएस का रिचार्ज कराया था, मुझे इतना स्पीड मिल जाता था। अब चलो मैं प्लान्स के बारे में आपको फटाफट बता देता हूँ और क्या ऑफर्स आ रहे हैं। उसके बाद मैं आपको अपने एक्सपीरियंस बताऊंगा और यहाँ पर फिर आपको डिफरेंसेस बता दूंगा। तो अगर मैं आपको 40 एमबीपीएस का रिचार्ज का प्राइस बताऊं तो ये है 499, जिसमें अलग से आपको जीएसटी देना पड़ेगा, तो ये बन के आएगा 589, यानी कि आप इतना जब दोगे तो 40 एमबीपीएस का आपको स्पीड मिल जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों अगर आपको 100 एमबीपीएस का स्पीड चाहिए तो 799 का आपको रिचार्ज करवाना होगा, 30 डेज की वैलिडिटी मिलेगी और यहां पर आपको 100 एमबीपीएस मिल जाएगा। अब अगर आप जीएसटी इस पे ऐड करोगे तो 943 रुपीज पर मंथ आपको देना पड़ेगा। तो ये दोनों जो प्लान है ना, एक तरीके से ये बेसिक प्लान है, इसके अंदर आपको कोई भी एक्स्ट्रा ओटीटी सब्सक्रिप्शन नहीं मिलेगा, जैसे डिज्नी या फिर आपको जो अमेजॉन होता है या नेटफ्लिक्स, ये सब नहीं मिलते हैं। अगर आपको ओटीटी सब्सक्रिप्शन चाहिए तो 999 का आपको रिचार्ज कराना होगा, जिसमें आपको 200 एमबीपीएस का स्पीड मिलेगा और अलग से आपका जीएसटी भी लग जाएगा, जिसके माध्यम से अगर आप 18% ऐड करते हैं तो 1179 मतलब 1179 रुपीस का आपको रिचार्ज कराना पड़ेगा, तब जाकर के आपको डिज्नी और अमेजॉन का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा एक महीने के लिए।
अगर आपको नेटफ्लिक्स वाला चाहिए तो फिर आपको 300 Mbps वाला रिचार्ज से करवाना होगा, जो कि महज 1499 का आता है और उसके ऊपर से जीएसटी भी लग जाता है। तो ओवरऑल यही प्लान्स के आपको रिचार्जेस मिलते हैं। हालांकि एक ऑफर मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप छह महीने का रिचार्ज कराते हैं तो थ्रू आउट the amount में आपको 7.5% डिस्काउंट मिलेगा। तो एक तरीके से ये काफी अच्छा ऑफर है। तो अगर हम 40 Mbps की बात करते हैं तो आप क्लियरली देख सकते हैं छह महीने के लिए आपको तीन हजार चार रुपया देना पड़ेगा। और इसी तरीके से अगर आप 100 Mbps का छह महीने का एक साथ रिचार्ज कराते हैं तो आपको पांच हजार छह सौ अंठावन के जगह में, मतलब अगर आप साढ़े सात परसेंट डिस्काउंट कर देते हैं तो फिफ्टी टू थर्टी फोर आपको देना पड़ेगा। तो डिस्काउंट हो जाता है, तो ये चीज मुझे अच्छा लगा। अब यहाँ पर से दोस्तों काफी लोग क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हैं कि 40 Mbps के साथ जाएं, 100 की 200 कौन सा ले। तो देखो मैं आपको सिंपल बता देता हूं कि अगर आपको ओटीटी सब्सक्रिप्शन ये सब चाहिए तो डेफिनेटली आपको 1000 या उसके ऊपर का प्लान लेना है, तो वो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर से अगर 40 Mbps और 100 Mbps की बात करते हैं तो उस केस में आप तब वो लगवाना, देखना आप कि आप कितना डिवाइसेस यूज करते हैं। जैसे अभी फिलहाल के लिए एक, दो और एक ये तीन डिवाइसेस है, तो तीन, तीन चार डिवाइसेस अगर आप यूज करते हैं, मतलब आपके घर में कितने लोग भी हों उससे मतलब नहीं है, आपके घर में डिवाइसेस कितने यूज हो रहे हैं उस कनेक्शन के साथ, वो अगर आप तीन चार के आसपास यूज करते हैं तो मेरे हिसाब से 40 Mbps भी एनफ है। लेकिन अगर आप 8-10 डिवाइसेस यूज करते हैं तो उस केस में 100 Mbps वाला प्लान जरूर लेना। तो मेरे केस में यही वाला सीन है यार, मतलब मेरे दो लैपटॉप हैं, मेरे घर में पापा मम्मी दीदी मैं खुद यूज करता हूं, तो बहुत सारे अलग अलग डिवाइसेस कनेक्ट करने होते हैं, तो उसी वजह से कहीं ना कहीं मुझे 100 Mbps का प्लान से रिचार्ज कराना पड़ा। और यहाँ पर मुझे पूरा स्टेबल कनेक्शन मिल गया थ्रू आउट this तीन महीने में। लेकिन हाँ, डाउन टाइम भी कभी कभी मुझे फेस करने को मिला था। स्टार्टिंग में जब हमारे एरिया में आया था ना, तो लगभग दो बार मुझे डाउन टाइम देखने को मिला था। और अभी हाल ही में कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले डाउन हुआ था, तो मुझे अचानक से याद आया कि मैंने एयरटेल फाइबर भी लगवाया है, तो चलो इसका रिव्यू कर लेते हैं। तो तीन बार अभी तक डाउन हुआ है और ज़्यादा देर के लिए नहीं हुआ, ऐसा नहीं कि दो दो दिन तक हुआ है, मतलब कुछ घंटे के लिए ही होता है। और उसको चाहो तो आप आराम से ट्रैक भी कर सकते हैं, फोन पे बात भी कर सकते हैं, कंप्लेन रेज कर सकते हैं। तो एयरटेल thanks app के अंदर आप जाओगे तो सारा चीज आप आराम से मैनेज कर सकते हैं। वैसे एक प्रो टिप मैं देना चाहूंगा कि देखो ये जो राउटर है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज और 5 गीगाहर्ट्ज दोनों को सपोर्ट करता है। तो 2.5 गीगाहर्ट्ज से कुछ डिवाइसेस को आप कनेक्ट कर लेना और 5 गीगाहर्ट्ज के साथ कुछ को कनेक्ट कर लेना, तो उससे ना आपको बैलेंस स्पीड मिलेगा। तो मैं अपने सारे डिवाइस 5 गीगाहर्ट्ज के साथ कनेक्टेड रखता हूँ और मेरे घर में जितने भी मेरे मम्मी पापा लोग सब है उनका 2.4 गीगाहर्ट्ज पे कनेक्टेड रहता है। तो इससे मुझे भी दिक्कत नहीं होती है, उनको भी दिक्कत नहीं होती है, थोड़ा स्पीड मुझे ज़्यादा मिल जाता है, तो वही चीज़ है। तो आप भी ये चीज़ कर सकते हैं। हालांकि ये सारा चीज़ पूरी तरीके से अगर आप मैनेज और देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप airtel xstream fiber का जो एप्लीकेशन आता है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, रजिस्टर कर लेना और उसके बाद लॉगिन जब आप कर लोगे तो बहुत ही अच्छे से आप देख पाओगे कि कितना यूजेस आपने किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस महीने का जो 333 जीबी मुझे मिला था, उससे बहुत कम ही मैंने यूज किया, मतलब यार ज्यादातर तो वेस्ट ही हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों इस ऐप में आप गेस्ट यूजर भी क्रिएट कर सकते हैं, साथ ही साथ मॉनिटर कर सकते हैं कि कौन सा कितना आपका कनेक्टेड है डिवाइस। ये सब चीज मुझे अच्छा लगा इस एप्लीकेशन के अंदर। रिबूट ये सब सब कुछ आप कर सकते हैं। और बाकी रिचार्ज करने के लिए आप कोई सा भी आप एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, दिक्कत वाली बात नहीं है। हालांकि एक चीज यहां पर मैं बताना चाहूंगा कि मैं जो कनेक्शन यूज कर रहा हूं वो है प्रीपेड। काफी लोग पोस्टपेड भी यूज करते हैं, तो पोस्टपेड में क्या होता है ना कि आप यूज कर लो, उसके बाद बिल जनरेट होता है और उसके बाद आपको पैसे देने होते हैं। बट प्रीपेड में वही चीज है, जैसे फोन का आप रिचार्ज कराते हैं, जब आपको यूज करना है रिचार्ज कराओ, जितने का आपको यूज करना है उतने का रिचार्ज करा लो। तो अभी तक मैंने आपको बहुत सारे इंफॉर्मेशन बता दिया, मुझे नहीं लगता यूट्यूब पे इतना डिटेल एनालिसिस वाला आपको वीडियो मिलेगा। तो यार इसी बात पे लाइक हो जाना चाहिए। अब चलो बात कर लेते हैं मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट पे कि भैया एयरटेल के बारे में तो हमने काफी सारी बातें आपको बता दिया। अब जियो का भी मैं यूज कर रहा हूँ काफी दिनों से, इसको भी यूज कर रहा हूँ, तो मुझे दोनों में से कौन सा बेस्ट लगा? तो देखो यार बेस्ट का डेफिनेशन मेरे लिए क्या है ना कि मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है स्टेबिलिटी, स्पीड ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है एज कंपेयर टू बाकी सारे चीज। तो ये चीज मुझे दोनों ही में देखने को मिला। तो एज सच मैं ये नहीं बोलूंगा कि इसी के साथ मैं कंटिन्यू करूंगा, इसी के साथ करूंगा, दोनों में से किसी में भी रिचार्ज कराऊंगा कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे लिए। लेकिन आपको मैं यही सजेस्ट करूंगा कि जहां पर भी आप रहते हैं, अब मुझे तो नहीं पता कि आप कहां से ये वीडियो देख रहे हैं, आप अपने लोकल एरिया में जिन्होंने लगवाया हो ऑलरेडी उनसे पूछ लेना कि एयरटेल का हो लगवाया हो भाई या फिर जियो का, कैसा है स्पीड या फिर कितना प्रॉब्लम आता है, डाउन टाइम क्या रहता है। तो अगर आपको सही लगता है तो उसके साथ भी आप जा सकते हैं। वैसे जियो का भी एक वीडियो है हमारे चैनल पे जो कि आप देख सकते हैं। तो डाउन टाइम ये डिपेंड करेगा लोकेशन वाइज, तो वो मैं नहीं बोल सकता, लेकिन मैं पूरी तरीके से दोनों के यूजर से सेटिस्फाइड हूँ, तो ये मेरे लिए दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो चेंजेस आपको देखने को मिलेगा वो मैं बता देता हूँ ताकि आपको एक आइडिया लग जाए। तो देखो यार यहाँ पर भी आपको कॉलिंग का फैसिलिटी मिल जाता है क्योंकि पीएनटी नंबर दिया जाता है, जियो में भी आपको मिल जाता है। बट जियो में एक अच्छी बात यह है कि आप पीएनटी नहीं भी लगवाओगे, जो फिजिकल वाला पीएनटी होता है ना बचपन में जो हम लोग देख, मतलब बचपन नहीं पुराने टाइम में देखा करते थे, तो वो चीज यहां पर भी आप लगा सकते हैं, यहां पर भी। लेकिन यहां पर अच्छी बात यह है कि जियो का जो कॉलिंग ऐप होता है ना उसके माध्यम से भी आप कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं, जो कि यहां पर नहीं है। तो मैं काफी दिनों तक जियो का जो एप्लीकेशन है उसको यूज किया करता था, क्योंकि यार मुझे कोई पैसे तो देने नहीं पड़ रहे थे एक्स्ट्रा। तो वो चीज है जो कि आपको जियो के साथ मिलेगा, इसके साथ नहीं मिलेगा। और इसके साथ अगर आपको यूज करना है तो पीएनटी अलग से आपको खरीदना होगा, लगभग 500 में I guess मिल जाता होगा। आप बताना यार कि क्या सीन है इसका, मुझे तो उतना आइडिया नहीं है। खैर यहाँ पर रिचार्ज के प्लान्स में बहुत ज़्यादा के डिफरेंसेस आपको दोनों में मिलते हैं। यहाँ पर आपको थोड़ा सस्ता है, लेकिन यहाँ पर स्पीड का थोड़ा चेंजेस आपको मिलेगा। तो मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ कि जियो में आपको 399 से स्टार्ट होता हुआ दिखेगा प्लान, लेकिन 30 एमबीपीएस के साथ। यहीं पे एयरटेल में आपको 499 से स्टार्ट होता हुआ दिखेगा, जो कि 40 एमबीपीएस के साथ मिलेगा। तो स्पीड 10 एमबीपीएस ज्यादा है तो पैसे थोड़े से ज्यादा ले रहे हैं। बाकी 699 वाला जो प्लान है ना दोनों के ऑलमोस्ट सेम है, जो कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर 799 देना पड़ता है एयरटेल के केस में। बाकी यहाँ पर से जो आपका 150 एमबीपीएस का जो प्लान, या आप बोल सकते हैं 999 में आपको एयरटेल के अंदर मिलता है 200 एमबीपीएस और जियो के अंदर आपको मिलता है मात्र 150 एमबीपीएस। तो यहाँ पर स्पीड के चेंजेस आपको मिल रहे हैं, एयरटेल में थोड़ा ज्यादा स्पीड मिल रहा है। और दोनों में आपको सब्सक्रिप्शन मिलेंगे डिज्नी प्लस, अमेजॉन दोनों के, जो कि आप देख सकते हैं। और बाकी अगर आप 1499 का रिचार्ज कराते हैं तो दोनों ही केस में आपको 300 हंड्रेड एमबीपीएस मिलेगा विथ नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन, जो कि सही है, मतलब अगर आप यूज़ करते हैं तो वही सारे चेंजेस है। आप देखो, आपको देखना है कि भैया हमारे लिए सौ रुपये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या स्पीड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। और जो मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि आपके एरिया का क्या सीन है, कहाँ कौन सा आपको प्रोवाइडर अच्छा सर्विस दे रहा है, वो आप देख लेना और उसके अकॉर्डिंग आप चाहो तो लगा सकते हैं। वैसे एक चीज़ जो जियो को ना एकदम तरीके से ना आउटस्टैंड कराता है कि आपको फ्री ट्रायल मिल जाता है। अभी भी मैं चेक कर रहा था, ऑफर मुझे मिला था पहले, जब मैं दो साल पहले लगवाया था तो भी मिला था, अभी भी ऑफर चल रहा है। थर्टी डेज का फ्री ट्रायल आपको देखने को मिलेगा इस जियो के अंदर। तो ये चीज़ मुझे थोड़ा अच्छा लगा कि यार मतलब आप यूज़ करो, देखो सही लग रहा है तो ठीक है, अदरवाइज आप मतलब पच्चीस छब्बीस दिन यूज़ करके भी चाहो तो इसके कनेक्शन को कट करा सकते हैं। तो वो चीज़ आपको जियो के अंदर मिल रहा है, यहाँ पर ये चीज़ नहीं है एयरटेल के अंदर, तो वो चीज़ आपको थोड़ा देख लेना है। तो अभी तक मैंने आपको काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन बताया, लेकिन एक दो इन्फॉर्मेशन अभी तक नहीं दिया हूँ मैं कि अगर आपके घर पे है या नहीं वो कैसे आप चेक करोगे। तो उसके लिए एक पोल का आपको तलाश करना होगा। तो कुछ इस तरीके से पोल दिखता है, आप देख सकते हो। तो ऐसा कुछ दिखेगा तो आप समझ जाना कि आपके एरिया में फाइबर का कनेक्शन आ चुका है। और लास्ट वीडियो में जब मैंने जियो के बारे में बताया था ना, तो लोगों ने यार क्या ही क्या कमेंट्स किए थे यार कि हम तो पोल ही देखते रहते हैं। तो खैर कोई बात नहीं यार, जोक्स अपार्ट। और हाँ, अगर आपको दिख जाता है या नहीं भी दिखता है तो उसके लिए आप चाहो तो एयरटेल के वेबसाइट पे जा करके अपना अर्जी दे सकते हो, यानी कि आप अप्लाई कर सकते हैं अपने फ़ोन नंबर ये सब डाल करके, सामने से कॉल आएगा और जो भी मैंने आपको बताया डिटेल्स, जो भी आपको सही लगता है प्लान सेलेक्ट करके आप लगवा लेना। और उसके बाद प्लीज़ कमेंट करके बताना कि आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा है, अच्छा बुरा जो भी रहा है। और इसके अलावा आप चाहो तो एयरटेल के रिटेलर के पास भी जा सकते हैं, उनसे भी पूछ सकते हैं, बात बात कर लेना और उसके हिसाब से लगवा लेना। तो बस यार यही process रहता है। तो देखो मैंने आपको ना कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दिया, इतना ज़्यादा डिटेल एनालिसिस आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलने वाला, इतना तो गारंटी बोल सकता हूँ मैं। बाकी यार वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक करना यार, थ्री थाउजेंड लाइक टारगेट है, अब एक लाइक कर दोगे थ्री थाउजेंड के ऊपर चला जाएगा। लास्ट वीडियो में तो आपने यार बहुत तहलका ही मचा लिया था, तो अच्छा लगता है यार, मतलब इस तरीके से आप सपोर्ट बनाए रखना। और बाकी यार कोई भी डाउट है अभी भी, हालांकि रहा नहीं होगा बट ठीक है कमेंट करना। वैसे एक एफ ए क्यू वीडियो मैं सोच रहा हूँ तो आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो देखा यार बस इतना ही, वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नहीं होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.